हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कक्षा ग्यारहवीं त्रैमासिक परीक्षा दो हज़ार बाईस तेईस आज यानी सात अक्टूबर को जो भौतिक शास्त्र फिजिक्स का पेपर हुआ है, तो इस पेपर का मैं आप लोगों को Full solution बताने वाला हूं, एकदम सटीक आंसर बताने वाला हूं। तो आप लोग अपने अपने पेपर के आंसर मिलान कर लीजिए कि आप लोगों से कितने नंबर का पेपर बना, ठीक है ना, एकदम सटीक आंसर बताने वाला हूँ। तो दोस्तों मेरे पास इस सेट का पेपर है, एक एक जीरो नौ बी सेट का पेपर है। तो इस पेपर का मैं आप लोगों को सोल्यूशन बताने वाला हूँ, class eleventh physics paper, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों स्टार्ट होता है आपके सही विकल्प चुनकर लिखिए ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन से। तो पहला प्रश्न है, वेग समय ग्राफ का क्षेत्रफल प्रदर्शित करता है तो विस्थापन प्रदर्शित करता है। इसके बाद है, वेग समय ग्राफ अक्ष के समांतर कब होगा, तो तात्क्षणिक गति में। इसके बाद आप लोगों का अगला प्रश्न है, वृत्ताकार गति में वेग और त्वरण के मध्य कोण होता है, तो नब्बे डिग्री का। इसके बाद है, निम्नलिखित में से किन प्रक्षेप कोण के जोड़ों के लिए क्षैतिज परास समान होगा, तो साठ और तीस, आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है पांचवा प्रश्न, वेग परिवर्तन की दर बराबर होती है तो त्वरण के। इसके बाद है आप लोगों का छठवां प्रश्न, नाव से किसी सवार के किनारे पर कूदते समय प्रतिक्रिया बल लगता है, तो ये लगता है नाव पर। इसके बाद है आप लोगों का सातवां प्रश्न, समतल सड़क पर किसी कार की गति को एक समान बनाए रखने के लिए, तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, कार पर नेट बल शून्य होना चाहिए। इसके बाद आपके शुरू होते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति करने वाले क्वेश्चन। तो इसमें पहला प्रश्न है, नियत वेग से गतिशील वस्तु का शून्य होता है तो परिणामी बल क्या होगा, परिणामी बल, ठीक है ना फ्रेंड्स, परिणामी बल। इसके बाद है आप लोग का अगला प्रश्न है, वे राशियां जिनमें परिमाण तथा दिशा दोनों होती हैं राशियां कहलाती हैं, तो सदिश राशियां कहलाती हैं, सदिश राशियां। इसके बाद है, अधिकतम क्षैतिज परास प्राप्त करने के लिए प्रक्षेप कोण होना चाहिए, तो पैंतालीस डिग्री का होना चाहिए। इसके बाद है आप लोगों का चौथा नंबर जो क्वेश्चन है, बल तथा समयावधि के गुणनफल को क्या कहते हैं, तो आवेग कहते हैं, आवेग।
आवेग। इसके बाद है यदि किसी पिंड पर लगने वाला नेट बाह्य बल शून्य है तो उसका त्वरण होता है, तो त्वरण भी शून्य होगा, शून्य। इसके बाद है रॉकेट नोदन पर आधारित है। तो दोस्तों जो रॉकेट नोदन होता है वो आपका संवेग संरक्षण पर आधारित होता है। तो रॉकेट नोदन संवेग संरक्षण, संवेग संरक्षण पर आधारित होता है। इसके बाद है घर्षण द्वारा किया गया कार्य होता है, तो घर्षण द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक होता है, ऋणात्मक होता है। इसके बाद आप लोगों का जो प्रश्न क्रमांक तीसरा है, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो इसमें दोस्तों आप लोगों का पहला प्रश्न है कि एक वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकने पर वह छः सेकंड में अधिकतम ऊंचाई तक पहुंच जाती है, अधिकतम ऊंचाई से पुनः हाथों तक आने में कितना समय लगेगा? तो इसका जो आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका तीन सेकंड, ठीक है ना, तीन सेकंड, तीन सेकंड का समय लगेगा। इसका आंसर होगा तीन सेकंड। इसके बाद है आप लोगों का दूसरा प्रश्न, स्थिति समय ग्राफ की प्रवणता क्या व्यक्त करता है? तो स्थिति समय ग्राफ की जो प्रवणता होती है फ्रेंड्स वो त्वरण को व्यक्त करती है, त्वरण व्यक्त करता है, त्वरण, ठीक है ना। इसके बाद है एकांक सदिश किसे कहते हैं? तो आप लोग ध्यान से सुनिए, एकांक सदिश वह सदिश है जिसका परिमाण एक होता है, ठीक है ना। इसके बाद है चौथा प्रश्न, दो सदिशों को बराबर कब कहा जा सकता है? तो दो सदिशों को बराबर तब कहा जा सकता है जब उनके परिमाण बराबर हों तथा दिशा समान हो, ठीक है ना। इसके बाद है गुरुत्व के अधीन गिरते हुए एम द्रव्यमान के एक पिंड पर नेट बल का मान कितना होगा? तो शून्य होगा। इसके बाद है आप लोग का अगला प्रश्न है, आवेग का एस आई मात्रक लिखिए। तो आवेग का एस आई मात्रक दोस्तों होता है newton second, newton second, newton second होता है। इसके बाद है यदि कोई मशीन दस सेकंड में दस जूल कार्य करे तो उसकी शक्ति कितने वाट होगी? तो सूत्र आपका होता है P बराबर W upon T। तो आपका जो कार्य है वो दस जूल है और समय भी दस सेकंड है, तो दस दस हो गए एक, तो समय हो जाएगा आपका एक, मतलब शक्ति, सॉरी फ्रेंड्स, आपकी जो शक्ति होगी वो होगी एक वाट। इसके बाद है आप लोगों का चौथा प्रश्न है, सही जोड़ी मिलाकर लिखिए।
तो आप लोगों का कॉलम ही है, कॉलम भी है। तो जो आपका पहला क्वेश्चन है पारसेक, तो जो पारसेक का जो सही जोड़ी होगी वो मिलाई जाएगी आपकी डी नंबर से, ठीक है ना। तीन दशमलव जीरो आठ गुणे दस की घात सोलह मीटर, ये हो गई पारसेक, ये पारसेक का मान होता है। और आवर्तकाल की बीमा, तो आवर्तकाल की बीमा दोस्तों जो होती है वो होगी आपकी, ये नंबर से मिलान होगा M zero L zero T inverse, ठीक है ना। इसके बाद प्रकाश वर्ष की बीमा बीमा तो प्रकाश वर्ष की जो बीमा होती है फ्रेंड्स वो होगी आपकी M zero L T zero, ठीक है ना। इसके बाद है नैनोमीटर, तो इसका हो जाएगा दस घाते माइनस नौ मीटर। इसके बाद है आपेक्षिक घनत्व, तो आपेक्षिक घनत्व का हो जाएगा friends M zero L zero T zero, क्योंकि आपेक्षिक घनत्व एक ये अदिश राशि है, मतलब अदिश नहीं फ्रेंड्स सॉरी विमाहीन राशि है, आपेक्षिक घनत्व विमाहीन राशि है, इसलिए इसकी कोई बीमा नहीं होगी, इसलिए सब जीरो है, M zero L zero T zero. इसके बाद है खगोलीय मात्रक, तो खगोलीय मात्रक का हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का एक दशमलव चार नौ छः गुणे दस घात ग्यारह मीटर। इसके बाद है कार्य का विमीय सूत्र, तो कार्य का विमीय सूत्र हो जाएगा M L square T minus two, ठीक है ना। तो इसका इससे तो ये हो गया, ये हो गई आपकी करेक्ट सही जोड़ी। इसके बाद है आप लोगों का जो प्रश्न शुरू होते हैं आपके, तो इनको तो आप लोगों ने अटेंड किया होगा और अधिकतम क्वेश्चन आप लोगों से बन भी गए होंगे। तो इस तरह का आप लोगों का पेपर आया था, तो उम्मीद करूंगा आप लोगों का पेपर अच्छा गया होगा, सभी लोग अच्छे नंबर पाएंगे फिजिक्स के पेपर में। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी बात पर आप लोग इस सोल्यूशन को मैंने आप लोगों को दिखाया है, ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के सोल्यूशन करेक्ट आंसर मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। तो इसी बात पर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में किसी अगले विषय के पेपर के सोल्यूशन के साथ। तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।